किसी ने बड़ी कमाल की बात कही है दोस्तों, स्ट्रगल के समय आदमी अकेला होता है लेकिन सफलता में पूरी दुनिया साथ होती है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है धर्मेंद्र वर्मा और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel Verma technical learning. इस वीडियो में मैं 20 क्वेश्चन कवर करने वाला हूं, तो वीडियो को जरा सा भी पॉज मत कीजिएगा। अगर, अगर आप CG PSC, CG vyapam की तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल पे आ ही गए दोस्तों तो प्लीज़ सपोर्ट करके सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। साथ में आप बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नए लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचते रहे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान का पहला क्वेश्चन मैंने लिया है, कोरबा लोगों की पंचायत कहलाती है भगोरिया, मयारी, झुमकुरिया या फिर गोल गोलमोटरी। राइट आंसर हमारा ब नंबर आ जाता है दोस्तों, मयारी। कोरबा लोगों की पंचायत कहलाती है तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? मयारी। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग इसमें याद रखोगे। सेकंड क्वेश्चन पर ध्यान दीजिए, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। छत्तीसगढ़ में दूध लौटावा किस जनजाति में प्रचलित है? पहाड़ी कोरवा, बैगा सा कमार, गोंड या फिर, तो राइट आंसर हमारा स नंबर आ जाएगा दोस्तों, गोंड आ जाएगा। छत्तीसगढ़ में दूध लौटावा किस जनजाति में प्रचलित है? तो आंसर में आप लोग क्या टिक मार्क करोगे? गोंड को। Option number C is correct answer. Next question, सेवा विवाह लमसेना का प्रचलन निम्न में से किस जनजाति में है? गोंड, उरांव, कमार या फिर परजा। राइट आंसर हमारा ए नंबर आ जाता है दोस्तों, गोंड आ जाएगा। सेवा विवाह लमसेना का प्रचलन निम्न में से किस जनजाति में है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? गोंड आ जाएगा। ऑप्शन नंबर ए को आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ का कौन सा जिला पूर्व में नरबली हेतु चर्चित था? सरगुजा, दंतेवाड़ा, धमतरी या फिर कवर्धा। आंसर में आप लोग क्या टिक मार्क करोगे? दंतेवाड़ा को। Option number B is right answer. Chhattisgarh का कौन सा जिला पूर्व में नरबली हेतु प्रचलित था? तो आंसर में आप लोग क्या टिक मार्क करोगे? Dantewada. Option number B is right answer. Next question, इनमें से किस जनजाति के अधिकार लोगों अधिकतर लोग के करीब पंथी को अपना लिया है? हलबा, भतरा, मुड़िया या फिर कोरबा। राइट आंसर हमारा अ नंबर आ जाता है दोस्तों, हलबा। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग इसमें याद रखोगे। इनमें से किस जनजाति के अधिकतर लोग कबीर पंथ को अपना लिया है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? हलबा। ऑप्शन नंबर आ को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ की प्रमुख जनजाति गोंड है। गोंड का शाब्दिक अर्थ है जंगल, नदी, पर्वत या फिर पठार। आंसर में क्या टेक मार्क करोगे? पर्वत को। छत्तीसगढ़ की प्रमुख जनजाति गोंड है। गोंड का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? पर्वत। ऑप्शन नंबर सी को आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस जनजाति का शाब्दिक अर्थ पृथ्वी खोदने वाला है? बैगा, गोंड, कमार या फिर कोरबा। आंसर में आप लोग क्या टेक मार करोगे? कोरबा को। किस जनजाति शाब्दिक अर्थ पृथ्वी खोदने वाला है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? कोरबा। ऑप्शन नंबर द को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, परजा जनजाति किस नाम से जानी जाती है? धुरवा, बैगा, कमार या फिर दिहारिया। आंसर में क्या टेक मार करोगे? अ नंबर आ जाएगा धुरवा। परजा जनजाति किस नाम से जानी जाती है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? धुरवा। ऑप्शन नंबर आ को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ में तीर किस जनजाति का प्रतीक चिन्ह है? पारधी, कमार, बैगा या फिर बिंझवार। राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? अ नंबर आ जाता है दोस्तों, पारधी। छत्तीसगढ़ में तीर किस जनजाति का प्रतीक चिन्ह है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? पाधरी। ऑप्शन नंबर अ को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला क्वेश्चन, कमार जनजाति पाई जाती है वाइडर नगर में, अबूझमाड़ में, गरियाबंद में या फिर पेंड्रा रोड में। राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? गरियाबंद में। कमार जनजाति कहाँ पे पाई जाती है? गरियाबंद में। ऑप्शन नंबर स को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला क्वेश्चन, मारिया जनजाति बस्तर के इस भाग पर मुख्यतः निवास करती है। ऑप्शन देख लीजिए, दक्षिण पश्चिम, उत्तर पूर्व, पूर्व या फिर दक्षिण पूर्व। आंसर में आप लोग क्या टेक मार्क करोगे? दक्षिण पश्चिम को। मारिया जनजाति बस्तर के इस भाग पर मुख्यतः निवास करती है, तो आंसर में आप लोग क्या टेक मार्क करोगे? दक्षिण पश्चिम। ऑप्शन नंबर आ को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला क्वेश्चन, भतरा जनजाति का निवास क्षेत्र मुख्यतः है बस्तर, जसपुर, बिलासपुर, कोरिया। आंसर में आप लोग क्या टेक मार्क करोगे? बस्तर को। भतरा जनजाति का निवास क्षेत्र मुख्यतः है, तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? बस्तर। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजमहल की पहाड़ियों में मुख्यतः यह जनजाति निवास करती है। उराव, कमार, मैना या फिर बिंझवार। आंसर में क्या टेक मार्क करोगे? अ नंबर आ जाएगा उराव। राजमहल की पहाड़ियों में मुख्यतः यह जनजाति निवास करती है, तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? उराव। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने लिया है, भुजिया जनजाति छत्तीसगढ़ के इस जिले में पाए जाते हैं। राइट आंसर हमारा क्या आ जाता है दोस्तों? कोरबा। भुजिया जनजाति छत्तीसगढ़ के किस जिले में पाया जाता है? कोरबा। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में गोंड जनजाति के प्रमुख देवता है शंकर देव, बूढ़ा देव, बाघ देव, इनमें से कोई नहीं। आंसर में क्या आ जाएगा? बूढ़ा देव। निम्न में गोंड जनजाति के प्रमुख देवता है, तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? बूढ़ा देव। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट देखिए, छत्तीसगढ़ की मुड़िया जनजाति के युवा गृह का नाम है रंगबंग, गिति।
योरा, घोटुल या फिर धूमकुरिया। राइट आंसर हमारा क्या आ जाता है दोस्तों? घोटुल। छत्तीसगढ़ की मुड़िया जनजाति के युवा गृह का नाम क्या है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? घोटुल। ऑप्शन नंबर स को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, घोटुल है सामूहिक विवाह का स्थान, दूसरा है शिक्षा एवं परंपरा ज्ञान का स्थान और तीसरा है जनजातीय विकास योजना या फिर आदिवासियों के देवता। तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाता है दोस्तों? ब नंबर आ जाएगा, शिक्षा एवं परंपरा ज्ञान का स्थान। ऑप्शन नंबर ब को आप लोगों को याद रखना है। सामूहिक घोटुल क्या है? शिक्षा एवं परंपरा ज्ञान का स्थान। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला देखिए, उरांव जनजाति का युवा गृह कहलाता है। धूमकुरिया, कर्मा, कुरुत या फिर धर्मा। आंसर में क्या आ जाएगा दोस्तों? धूमकुरिया। ऑप्शन नंबर अ को आप लोग इसमें याद रखोगे। उरांव जनजाति का गुआ गृह क्या कहलाता है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? धूमकुरिया। ऑप्शन नंबर आ को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला क्वेश्चन, किस जनजाति में मान्यता है कि हर जोतने से धरती माता की छाती फटती है, अतः हल का प्रयोग वर्जित है? बैगा, कमार, भतरा या फिर उरांव। राइट आंसर क्या है दोस्तों? बैगा। किस जनजाति में मान्यता है कि हल जोतने से धरती माता की छाती फटती है, अतः हल का प्रयोग वर्जित है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? बैगा। ऑप्शन नंबर अ को आप लोगों को याद रखना है। लास्ट क्वेश्चन देखिए, बैगा जनजाति में प्रचलित स्थानीय कृषि को कहा जाता है। दाही, पेंदा, बेवार, झूम। इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे दोस्तों कि इसका करेक्ट आंसर क्या आएगा। I hope दोस्तों वीडियो आप लोगों को यूजफुल लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल पे आ ही गए दोस्तों तो प्लीज़ सपोर्ट करके सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। साथ में आप बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नए लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचते रहे। मैं मिलता हूँ अगला।